हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Real Health Care में। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन सी सेक्स टेबलेट को चूस के खाना होता है, तो इस टेबलेट का क्या नाम है, कब खाना है, कैसे खाना है, सब पर हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपसे कोई भी डिटेल मिस ना हो। अगर आपने हमारा Previous Video नहीं देखा है जिसमें मैंने बताया है कि टेडलाफिल या वियाग्रा लेने के बाद सर दर्द क्यों होता है, कैसे इसे ठीक करें, तो अगर आप भी इसका कारण और इलाज जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके फुल video देख सकते हैं। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस तरह की टेबलेट का क्या काम है जान लेते हैं। इस टेबलेट का काम आपकी बॉडी में और लिंग में ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ करना होता है ताकि आपके लिंग में हार्ड इरेक्शन मिल सके। मतलब अगर आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम है, आपके लिंग में हार्ड इरेक्शन नहीं आता है या आप अपने इरेक्शन को लंबे समय तक मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो ये टेबलेट इस प्रॉब्लम के ट्रीटमेंट में काम आती है। आपके लिंग में हार्ड इरेक्शन देती है जिससे आप सेक्स का पूरा मज़ा ले पाते हैं। तो क्या नाम है इस टेबलेट का, कैसे लेते हैं और कब लेते हैं? इस टेबलेट का नाम स्टैक्सिन है। staxyn tablet वर्डेनाफिल वर्जन का ही ब्रांड है। इसमें भी वर्डेनाफिल सॉल्यूशन ही रहता है, बट इस टेबलेट को अलग और स्पेशल फॉर्मूले पर बनाया गया है। वर्डेनाफिल टेबलेट के दो ब्रांड आते हैं, एक लेवेट्रा और दूसरा स्टैक्सिन। दोनों टेबलेट का काम एक ही है, बट दोनों टेबलेट का फॉर्मुलेशन बिल्कुल अलग है। एक टेबलेट को आप पानी से निगल सकते हैं और दूसरे टेबलेट को चूसना होता है। तो आप बात करते हैं कैसे लेते हैं staxyn tablet को। staxyn tablet को टंग या जीभ पर रख के चूसना होता है। इस टेबलेट को पानी के साथ निगल नहीं सकते हैं, वरना निगलने पर इस टेबलेट का असर सही से नहीं होता है बॉडी पर। staxyn tablet को बिल्कुल अलग फॉर्मुलेशन पर बनाया गया है, इसलिए ये टेबलेट चूसने पर ही असर करती है। ये टेबलेट को स्पेशली उन लोगों के लिए बनाया गया है जिनको टेबलेट निगलने में प्रॉब्लम होती है। तो अब सवाल आता है kab lena होता है इस टेबलेट को और कितने डोज में आता है। staxyn tablet को सेक्स करने के एक घंटे पहले लेना होता है। ये टेबलेट 5 mg, 10 mg और 20 mg के डोज में आता है। आप इसमें से इसका कोई भी डोज ले सकते हैं, बट हायर डोज को डॉक्टर रिकमेंडेशन पर ही लीजिए। अब इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। इस टेबलेट के भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं जो अपने आप ठीक हो जाते हैं। ज़्यादा होने पर डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। इस टेबलेट के भी कॉमन साइड इफ़ेक्ट है इस तरह के दूसरे टेबलेट की तरह ही। कॉमन साइड इफ़ेक्ट में आपको सर दर्द, चेस्ट पेन, पेट खराब, सर्दी जैसा लगना, बॉडी पेन, स्किन में इरिटेशन, जलन, सीने में जलन, चक्कर आना हो सकता है। तो आपने इस टेबलेट के बारे में बहुत अच्छे से जाना।
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट बनाने का। और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को subscribe करके bell icon के बटन को प्रेस करके All को सेलेक्ट करें ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियो की notification आपको मिलती रहे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं उसके आंसर ज़रूर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.